हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अनुज कॉर्नर में। आज हम बनाने वाले हैं suji ka hawla, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और झटपट बनके तैयार भी हो जाता है। तो suji ka hawla बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए है 250 ग्राम चीनी और 250 ग्राम suji. चीनी और suji की मात्रा बराबर रहेगी। अगर 250 ग्राम चीनी है तो suji भी 250 ग्राम ही रहेगी। दोनों एक एक कप है। कटे हुए बादाम, कुटी हुई इलायची और थोड़ा सा Orange colour. सबसे पहले कढ़ाई में हम desi ghee डालेंगे। desi ghee लगभग 100 ग्राम है। ये घर का बना हुआ desi ghee है। आप चाहो तो बाज़ार का घी भी यूज़ कर सकते हैं या फिर वनस्पति घी भी यूज़ कर सकते हैं। और अभी मैं दूसरे बर्तन में चीनी डाल रही हूँ। एक कप चीनी है तो दो कप पानी यूज़ करेंगे। डबल पानी लगेगा। तो अभी मैं इसमें डबल पानी ऐड कर रही हूँ और इसको हम चीनी घुल जाने तक पकाएंगे। गैस को मैंने ऑन कर दिया है और दूसरी तरफ घी भी मेल्ट हो गया है तो कढ़ाई में मैंने suji को डाल दिया है। इसको अच्छे से मिलाएंगे। suji को हमें हल्का गुलाबी होने तक भूनना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे। ब्राउन करने से टेस्ट ख़राब हो जाएगा और गैस को भी हम स्लो रखेंगे, ज़्यादा फास्ट नहीं करना है। दूसरे बर्तन में हमारी चीनी भी घुल गई है। अभी मैं इसमें हमारा Orange colour डाल दूंगी। ये optional है, आप चाहो तो डाल सकते हैं, नहीं तो आपकी मर्ज़ी है। बस कलर अच्छा आता है इसलिए मैंने इसको ऐड किया है। अभी हमारी suji भी लगभग भुन चुकी है, हल्की गुलाबी हो गई है। इसको अच्छे से मिलाएंगे और इसके बाद हम इसमें छन्नी से छान के पानी डालेंगे। पानी को हम छन्नी से छान के डालेंगे क्योंकि अगर चीनी में कुछ डस्ट वगैरह हो तो वह छन्नी में रह जाएगी। और अभी हम पानी को अच्छे से मिक्स करेंगे और हलवे को हिलाएंगे ताकि उसमें कोई गांठ ना बन जाए। और अभी हम इसमें इलायची पाउडर ऐड कर देंगे। इलायची पाउडर बाद में डालते हैं तो ज़्यादा खुशबू आती है। हलवा लगभग बन चुका है और अभी हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। आप अपनी चॉइस के ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे बादाम ही लिए हैं। कितना अच्छा कलर आया है देखिए। खाने में बहुत ही टेस्टी और फटाफट बन जाने वाला suji ka hawla. और अभी मैंने इसमें थोड़ा सा पानी कढ़ाई के किनारों पे डाला है, इससे हलवा कढ़ाई के किनारों में चिपकेगा नहीं। आपको हलवा कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लग रही हैं मुझे वो भी बताइए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट डे।